Good morning friends and welcome to GYAANBAAZI YouTube channel once again. Series number 3, lecture number 7 and daily current affair series में एक बार फिर से आप सबका स्वागत है। सुबह के 10 बज चुके हैं और उठने का नहीं जागने का वक्त हो गया है। टारगेट एग्जाम है State Bank of India clerk, PO और स्टाफ सिलेक्शन कमीशन। आप बाकी की तैयारी कहीं से भी करें, लेकिन Current Affairs की तैयारी के लिए सबसे बेस्ट प्लेटफॉर्म है GYAANBAAZI यूट्यूब चैनल। अगर आपने अभी तक इसको सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज ही यूट्यूब चैनल GYAANBAAZI को सब्सक्राइब करें और हमारे सारे Current Affairs series के लेक्चर्स देखें, नोट्स बनाएं और सारे क्विज सॉल्व करें। याद रहे कि इस बार हमारी तैयारी में कोई कमी नहीं रहनी चाहिए, इसीलिए कोशिश करें कि आप कोई लेक्चर मिस ना करें। बहरहाल आप सबको एक और ज़रूरी सूचना मैं दे दूं, Current Affairs की सीरीज सोमवार से शुक्रवार तक चलाई जाती है, इसीलिए शनिवार और रविवार को आपको Daily Current Affairs के जगह इस हफ्ते से कोई दूसरे लेक्चर्स, दूसरे इंपॉर्टेंट लेक्चर्स भी दिए जाएंगे। मुझे कुछ स्टूडेंट्स के मैसेज आए कि सर सैटरडे और संडे का Daily Current Affairs series का लेक्चर क्यों नहीं आया, इसीलिए मुझे लगा ये बात आपको, अ, क्लियर कर दी जाए कि ये सीरीज मंडे टू फ्राइडे चलेगी। आज मंडे है, अब फ्राइडे तक आपको ये सारे लेक्चर्स कंटिन्यूअसली ऐसे ही मुफ्त में मिलते रहेंगे। तो चलिए नोटबुक निकालिए, पेन निकालिए and let us begin today's work. हाँ भाई, ये एक बहुत ही दुखद खबर कल सामने आई, आप सब जानते ही हैं। और, अ, ये चेहरा मुझे नहीं लगता कि इस वक्त भारत में कोई भूल पा रहा होगा। तो सुशांत सिंह राजपूत एक बहुत ही उम्दा कलाकार रहे बॉलीवुड के। कल, अ, इनका निधन हुआ अपने बांद्रा वाले इनके मकान में, मुंबई में। एंड, अ, रीज़न अननोन, अभी तक, अ, कुछ पता भी नहीं चला है। और 34 साल की बहुत ही कम उम्र में ये हम सबको अलविदा कहकर जा चुके हैं। आ, इनकी काबिले तारीफ एक्टिंग से हर कोई वाकिफ़ है ही, और मुझे लगता है कि हम सब की दुआएं, हम सब की सांत्वनाएं इनके परिवार के साथ है ही। मैं अपने सारे ही दोस्तों से और अपने सारे स्टूडेंट से ये भी कहना चाहूँगा कि प्लीज़, अ, इनकी मौत के बारे में किसी भी तरीके से अपने अजम्पशंस लगाना, अ, बंद करें और उसके बारे में कुछ भी अपने मन से ना सोचें। पुलिस को अपना काम करने दें, क्योंकि हो सकता है कि हमारी बातों से, हमारे अपने थेरीज से इनके परिवार को, इनके चाहने वालों को कहीं ना कहीं कोई ठेस पहुंच सकती है या दुख हो सकता है। इसीलिए it is always good that, uh, you know we should respect the situation and let the let police do their own work. Okay, so we'll always miss you Sushant, and you were always, uh, one of the most loved actors in Bollywood.
चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं, आज का काम शुरू करते हैं। ये रहा question number one. Which of the following institution has ranked first in the QS World University Ranking 2021? आपको पता होगा अभी अभी QS World University Ranking 2021 जारी हुई है और उसमें कौन सा इंस्टीट्यूशन नंबर वन पे आया है, ये सवाल है। आपको मैं जवाब बता देता हूं, यहां पर नंबर वन पर आया है option number B, Massachusetts Institute of Technology. एक बार उच्चारण को ठीक से समझिए, Massachusetts Institute of Technology. Okay, answer check कर ले जरा। Yes, the right answer is Massachusetts Institute of Technology. इसमें दो तीन चीजें जरा आप और याद रखिए। ये रहा नंबर वन, then second number पर है स्टैनफोर्ड, तीसरे नंबर पर है हार्वर्ड और चौथे नंबर पर है कैलिफोर्निया। राइट, ये चार रैंकिंग कुछ इस तरीके से है, तो आप ये सारी बातें याद रखना। आपको एक मजे की बात बताऊं, ये वन टू थ्री फोर ये चारों ही यूएसए के हैं, राइट। तो आप जरा सोचिए रिसर्च और एजुकेशन के मामले में अमेरिका कितना अच्छा है। इतने ही नहीं, और भी बहुत सारी यूनिवर्सिटीज इस लिस्ट में अमेरिका के ही हैं। अब जरा भारत की रैंकिंग भी आपको बता दें, टॉप 200 में अगर हम चेक करें, टॉप 10 और टॉप 20 तो भूल जाओ, टॉप 100 भी नहीं, टॉप 200 में अगर हम चेक करें तब जाके भारत का नंबर लग रहा है। और भारत की सबसे पहली यूनिवर्सिटी जो इसमें दिखाई दे रही है वो है आईआईटी बॉम्बे, एक सौ बहत्तरवें नंबर पर, राइट। इसके बाद टॉप 200 में भारत की एक और यूनिवर्सिटी आ जाएगी वन एटी फिफ्थ नंबर पे, आईआईएससी बैंगलोर। हम इससे पहले इसका जिक्र कर चुके हैं, आईआईएससी बैंगलोर। और उसके बाद एक और आ जाएगी वन नाइन्टी थर्ड पोजीशन पे, नाम है आईआईटी दिल्ली, राइट। तो आपको एग्जाम में ये अलग-अलग तरीके से क्वेश्चन आ सकते हैं। एक तो क्वेश्चन जो मैं लेकर आया हूं वैसा क्वेश्चन आ जाएगा, और दूसरा ये आएगा कि भारत की कौन सी यूनिवर्सिटीज रैंकिंग में है, तो उसका आंसर होगा वन सेवेंटी सेकेंड नंबर पर आईआईटी बॉम्बे, राइट। क्लियर हुआ ये सवाल? आगे बढ़ें। Who become the first person to walk in space and reach ocean's deepest point? बड़ा शानदार और बहुत ही काबिल तारीफ सवाल रहा ये। एक ऐसी महिला है जिनके साथ दो कीर्तिमान जुड़ गए हैं। इन्होंने अंतरिक्ष में भी यानी स्पेस वॉक किया है और दूसरा ये दुनिया के सबसे गहरे पॉइंट पर, जिसे सबसे गहरा गड्ढा कहते हैं, वहां तक भी जाके आई है, यानी सबसे ऊपर भी जाके आई है और सबसे नीचे भी जाके आई है। तो इनका नाम क्या है? सही जवाब है Kathy Sullivan. Okay, option number C, it's Kathy Sullivan. Okay, ये अमेरिका की है और 51 इयर्स ऑफ एज में यानी इन्होंने ये दोनों ही करिश्मे कर दिए हैं। This is something amazing. Okay, और बाय द वे ये अमेरिका की पहली एस्ट्रोनॉट रही है जिन्होंने ये कीर्तिमान हासिल किया है। ओके, वैसे यहाँ पर एक बात बताइए, दुनिया का सबसे डीपेस्ट पॉइंट कौन सा है? सबसे गहरा पॉइंट कहाँ है दुनिया में? दुनिया का सबसे गहरा पॉइंट है मैरियाना ट्रेंच। मैरियाना ट्रेंच कहाँ है ये? जापान के पास पैसिफिक ओशन में। आप जानते हैं ये गड्ढा कितना गहरा है? ये करीबन करीबन 11 किलोमीटर गहरा है। वहां पर पानी का दबाव इतना ज्यादा होता है कि ऑब्वियसली इंसान मर जाए, तो ऑलमोस्ट काफी अंदर तक जाने का कीर्तिमान इनके पास है, राइट। पैसिफिक ओशन में ये गड्ढा है। आंसर जरा चेक कर लें। Yes, the right answer is Kathy Sullivan. Yes, ये रही कैथीन सुलिवन की एक तस्वीर, आप इसमें देख सकते हैं एस्ट्रोनॉट वाली भी तस्वीर है और दूसरा ये जो पैसिफिक ओशन में जाके आई है उसकी भी एक इमेज है। पूरा नाम है कैथरीन बी सुलिवन। ओके, ये नासा में पहले काम कर चुकी है, वहां से रिटायर्ड है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों। Then the third, who has been appointed as the brand ambassador of Gargo International? पीछ, पिछले तीन चार दिनों में ये खबर काफी सामने आई थी कि गार्गो इंटरनेशनल के एक नए ब्रांड एम्बेसडर चुने गए हैं। आप कॉमन सेंस से चेक करके बता सकते हैं इसका सही जवाब। I am sure आपको समझ में आ गया होगा कौन है इसका right answer. Yes, it's Sonu Sood. भैया अपने छेदी सिंह, याद है ना छेदी सिंह, किसकी बात कर रहा हूं मैं? दबंग पिक्चर में विलन का किरदार निभाया था छेदी सिंह। <clears throat> तो छेदी सिंह जो है वो गार्गो इंटरनेशनल के ब्रांड एम्बेसडर चुन लिए गए हैं। और गार्गो इंटरनेशनल एक कंपनी है <clears throat> जो कि ऑटोमोटिव इंजन्स बनाती है, <clears throat> ऑटोमोटिव इंजन्स, इसके अलावा गियर ऑयल और इंडस्ट्री से रिलेटेड अलग-अलग प्रोडक्ट्स इनके पास होते हैं, राइट। तो ये सारी चीजें इन्होंने सोनू सूद को, और सोनू सूद अभी हाल फिलहाल में बहुत फेमस हुए थे, आपको पता ही है, ये वो <clears throat> सुपरमैन की तरह देखे जाने लगे थे जो हर किसी को अपने घर पहुंचा रहे हैं। बहुत ही बढ़िया सोशल वर्क इन्होंने किया और मीडिया में पिछले दिनों में ये काफी छाए रहे। Yes, so the right answer is Sonu Sood. आगे बढ़े दोस्तों, question number 4, high jumper Alexander Shustov has received a 4-year ban for anti-doping violations. From which country he is?
एक हाई जंपर हैं अलेक्जेंडर सुश्तोव नाम के, जिनके ऊपर अभी डोपिंग के वजह से चार साल का बैन लग गया है। वो कौन से कंट्री के हैं? सही जवाब है यहाँ पर option number A Russia. Let us check the right answer. Yes, that's Russia. आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक और महिला का नाम पूछना चाहूंगा, फीमेल एथलीट, जिनके बारे में मैंने अपने शुक्रवार के सेशन में कवर किया था कि इनके ऊपर भी चार साल का बैन लगा है। साउथ इंडिया से आती है ये। क्या आप मुझे नाम बता सकते हैं? जरा दिमाग पे जोर लगाइए, किसकी बात कर रहा हूं मैं, जल्दी बताओ। एक और हिंट दे देता हूं, आठ सौ मीटर रेस में इन्होंने बहुत बढ़िया कीर्तिमान स्थापित किया है। किसकी बात कर रहा हूं मैं? नाम है गोमथी, पूरा नाम मरीमुथु, गोमथी मरीमुथु, साउथ इंडियन। इनके ऊपर भी चार साल का बैन लगा है। ओके, और भारत में ये बैन कौन सी कंपनी लगाती है, उस कंपनी का नाम भी बताइए, I mean the agency. नाम है NADA, N A D A, national anti doping agency. National anti doping agency. इस तरह के सवाल एग्जाम में आने ही हैं, इसीलिए प्लीज रिवीजन करते चले, हर चीज को नोटबुक में लिखते चले। आगे बढ़ते हैं। Which state's chief minister has launched Jagan Anna Chedodu scheme? Please ठीक से समझिए, सवाल के अंदर ही इसका जवाब है। जगन अन्ना, जगन अन्ना ये दिख रहा है। अब स्वाभाविक सी बात है, जगन नाम के तो बस एक ही मुख्यमंत्री हैं और वो हैं Y S R Jagan Mohan Reddy, ये हम सब जानते हैं, और वो हैं आंध्र प्रदेश के। तो सही जवाब क्या होगा? Option number B, Andhra Pradesh. Alright, तो आंध्र प्रदेश के हैं ये। <clears throat> Fine, आपको जरा ये स्कीम के बारे में मैं एक लाइन समझा देता हूं। जितने भी ऐसे छोटे मोटे बिजनेसमैन होते हैं, जैसे कि टेलर शॉप्स वाले, बार्बर्स और उसके साथ वॉशरमैन, इन सब की नौकरियां जो कोविड उन्नीस के वजह से चली गई है, उन सबको इस स्कीम के तहत दस हजार रुपए का लोन देकर उनको पुनः व्यवस्थित करने का काम किया जा रहा है। राइट, ये स्कीम है। ये कभी किसी ने पूछ ली कि ये स्कीम किससे रिलेटेड है, तो आंसर मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया है। वाई एस आर जगन मोहन रेड्डी ये आंध्र प्रदेश के चीफ मिनिस्टर है, और आंध्र प्रदेश के गवर्नर साहब का भी नाम बता दीजिए जरा आगे बढ़ने से पहले। आंध्र प्रदेश के गवर्नर साहब का नाम है B B H Biswabhusan Harichandan, Biswabhusan Harichandan. Okay, याद रहेगा आपको। आगे बढ़े, चलिए ऑप्शन नंबर छह, question number six, I mean, which state has banned online classes from LKG to fifth standard and warned against increasing fees? इनमें से कौन से राज्य ने अभी अभी लोअर केजी से लेकर पांचवी क्लास तक की सारी ऑनलाइन क्लासेस को बंद कर दिया है और चेतावनी दी है कि आप फीस नहीं बढ़ाएंगे। वैसे तो खबर ये भी आई है कि अब ये कह रहे हैं कि सातवीं क्लास तक सब कुछ बंद कर दिया जाए। इसका सही जवाब है option number B, Karnataka. Yes, the right answer is Karnataka. तो आप कोई पूछे कि क्या हो गया भाई, ये ऐसे ऑनलाइन क्लासेस के खिलाफ क्यों आ गए हैं? सरकार का कहना है कि इंफ्रास्ट्रक्चर थोड़ा पुअर है, इसीलिए ये काम नहीं करना चाहिए। गांव के बच्चों के पास ऐसी कोई सुविधा नहीं है, तो ये अभी फिलहाल नहीं करना चाहिए। कर्नाटक के बारे में जरा मुझे दो तीन दो चीजें बता दीजिए, कर्नाटक के सीएम और कर्नाटक के गवर्नर। जल्दी बोलिए, कर्नाटक के चीफ मिनिस्टर कौन है? बीजेपी के ही बी एस येदियुरप्पा। येदियुरप्पा ये है, अपना नाम बीच में इन्होंने बदलवा लिया था। और उसके बाद गवर्नर, गवर्नर कौन है? वज्जू भाई वाला। वज्जू भाई वाला ये वहां के गवर्नर हैं। कैपिटल है बैंगलोर, द IT city, आप सब जानते ही हैं। ओके, आगे बढ़े दोस्तों क्वेश्चन नंबर सेवन पे। NHAI, Ministry of Road Transport and Highways, has become the first construction sector against to go fully digital. Which minister is responsible for the Ministry of Road Transport and Highways? Bharat में ये जो रोड ट्रांसपोर्ट एंड हाईवे मंत्रालय है ये पूरी तरह से डिजिटल होने जा रहा है। तो पूछा गया ये है कि इस मिनिस्ट्री के मिनिस्टर साहब कौन है? बड़ा ही सिंपल सवाल है और सही जवाब है हमारे पास नितिन गडकरी। हम सब जानते ही हैं गडकरी साहब भारत में रोड ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर हैं। ओके, एक सवाल जरा मैं आपको पूछता हूं, इसका जवाब मुझे as a part of your homework दीजिए। मुझे ये बताइए, भारत में पर डे कितने किलोमीटर सड़क बनती है? Per day dash kilometres of highway, per day dash kilometres of highway. जरा चेक करके मुझे कमेंट्स थ्रेड में बताइएगा अपना आंसर, और प्लीज कोरोना के पहले के डिजिट्स मुझे चाहिए। अगर आप 2019 दिसंबर तक के भी बताते हैं तो भी चलेगा। ऑल राइट, बाकी के जरा ये तीन ऑप्शन भी कोई ना कोई मंत्रालय संभालते ही हैं, तो जरा इनके नाम भी एक बार देख ले दोस्तों, ये भी बहुत जरूरी है। तंवरचंद गहलोत, ये भारत में कौन सा मंत्रालय संभालते हैं? मैं शॉर्ट फॉर्म लिखूंगा, social justice and empowerment. Social justice and empowerment ये मंत्रालय संभालते हैं। Ravishankar Prasad, Ravishankar Prasad law and justice, उसके बाद IT, information technology and communications, ये मंत्रालय रविशंकर प्रसाद साहब का है। और धर्मेंद्र प्रधान, ये इससे पहले भी मैं कवर करवा चुका हूं, ये संभालते हैं पेट्रोलियम, उसके बाद नेचुरल गैस और उसके बाद स्टील इंडस्ट्रीज। ये है धर्मेंद्र प्रधान साहब का पोर्टफोलियो। ऑल राइट, सब कुछ लिख लिया, सब कुछ याद हो गया, आगे बढ़ते हैं। Question number eight, forex reserves has crossed half a trillion five hundred mark for the first time after it surged by. अभी अभी भारत की विदेशी मुद्रा कितने बिलियन डॉलर से बढ़ी जिसके वजह से आंकड़ा 500 के पार चला गया है? सही जवाब है यहाँ option number B 8.22 billion. Billion का मतलब होता है अरब। दोस्तों इस सवाल को जरा एक मिनट डिस्कशन में लेना बहुत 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 जरूरी है। आप एक पल के लिए सोचिए, सबके मन में ये कॉमन सेंसिकल सवाल आ रहा होगा कि एक तरफ कोविड 19 के वजह से इकोनॉमी का हाल बुरा है और दूसरी तरफ विदेशी मुद्रा इतनी कैसे क्या भाग रही है, तो ये मसला क्या है, क्या हो गया है अचानक? आपको मैं तीन कारण बता देता हूं, किसी इंटरव्यू में, किसी जीडी में या कभी किसी ने ये पूछ लिया तो याद रखना। कारण नंबर एक, भारत में इस वक्त फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट काफी बढ़ रहा है। दूसरा कारण, भारत में इस वक्त फॉरेन पार्टनरशिप भी काफी बढ़ रही है। आप ही ने देखा होगा रिलायंस ने अपने जो स्टेक्स बेचे उसके वजह से दो तीन कंपनियों ने रिलायंस में इंटरेस्ट दिखाया और हजारों करोड़ रुपए में रिलायंस के शेयर खरीद लिए, तो उसके वजह से सारा पैसा भारत में आ गया और डॉलर की संख्या एकदम से बढ़ गई। और तीसरी सबसे बड़ी वजह रही है तेल के गिरते हुए दाम, fall of crude oil price, कच्चे तेल के गिरते हुए दाम, जिसके वजह से सरकार की गठरी से निकलने वाला ढेर सारा पैसा वो अचानक से निकलना बंद हो गया है या फिर कम हो गया है काफी हद तक। ये तीन कारण बताए जा रहे हैं जिसके वजह से फॉरेक्स रिजर्व में काफी ज्यादा बढ़ोतरी हुई है। बट बहुत अच्छी बात है कि हम 500 बिलियन डॉलर्स के आगे निकल गए हैं। इस पैसे से भारत सरकार बहुत बड़े-बड़े डिसीजन ले सकती है, कम से कम लोगों के लिए कोरोना में तो काफी कुछ कर सकती है। आगे बढ़ते हैं। Question number 9, Indian musician has recently received the Medal of the Order of Australia. Bharat की उस म्यूजिशियन का नाम बताइए जिन्हें अभी-अभी ऑस्ट्रेलिया से मेडल ऑफ ऑर्डर मिला है, राइट? तो ये इनका नाम क्या है? यहाँ सही जवाब है option number B, Shobha Shekhar. Shobha Shekhar. पहले तो आंसर चेक कर लें। Yes, the right answer is option number B. ये एक्चुअली में एक इंडियन म्यूजिशियन है और इनके फाउंडेशन का नाम है Kalakriti music organisation. Kalakriti music organisation, आपको पता है ये कलाकृति म्यूजिक ऑर्गेनाइजेशन कहाँ है? ये इन्होंने ऑस्ट्रेलिया में खोला है और इसीलिए वहां की सरकार की तरफ से इनको ये पुरस्कार दिया गया है। And by the way she is a lecturer also in Melbourne University. वहां की एक मेलबर्न यूनिवर्सिटी है, वहां पर ये लेक्चरर भी है।
राइट, क्लियर हुआ ये? आगे बढ़ते हैं दोस्तों। Question number 10, World Day Against Child Labour is observed every year on. बाल मजदूरी के खिलाफ मनाया जाने वाला दिवस कौन सा है? राइट आंसर है 12 जून। Yes, option number D. अच्छा मौका है, जरा हम एक बार फटाफट रिवीजन कर लें। आज की तारीख है 15 और 15 तारीख तक जून के महीने में जो जो इंपॉर्टेंट डेज आए हैं जरा उन सारी तारीखों को मैं एक बार लिख देता हूं और एक बार आपको बता देता हूं कि कौन से दिन क्या-क्या हुआ था, ताकि आपकी बढ़िया रिवीजन हो जाए और भूलने की नौबत तो आनी ही नहीं चाहिए, क्योंकि एग्जाम में इनमें से कहीं से कुछ भी आ सकता है। 3 जून ये भी मैंने कवर कराया था, world bicycle day, world bicycle day. 5 जून हम सबको पता है वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे। ओके, 7 जून वर्ल्ड फूड सेफ्टी डे। 8 जून world oceans day. Then 12 जून जो कि ये क्वेश्चन है already, child labour against child labour. And then 14 June blood donor day. कल का जो दिन रहा वो था ब्लड डोनर डे, राइट। पूरे के पूरे दिवस याद रहेंगे आपको, बिल्कुल क्लियर है यहां तक। ये सब कुछ एग्जाम में वन वन मार्क के क्वेश्चन के रूप में आ सकता है, इसीलिए please pay attention to every details. According to World Bank's report, global economy will contract by dash percentage in 2020. World Bank की रिपोर्ट के अनुसार विश्व की अर्थव्यवस्था कितने प्रतिशत से नीचे गिरने वाली है या सिकुड़ने वाली है? सही जवाब है 5.2%, 5.2%। आगे बढ़ने से पहले एक बार फिर से याद कर लें, वर्ल्ड बैंक का हेडक्वार्टर कहाँ है? Washington DC. और वर्ल्ड बैंक के प्रेसिडेंट कौन है? David Malpass, David Malpass, right. आगे बढ़ते हैं दोस्तों अगले सवाल पे। Anand Mohan Zutshi Gulzar Dehlvi has passed away recently. लंबा चौड़ा नाम है, हाँ, तो ये सज्जन कौन थे? सही जवाब है ये एक जाने माने पोएट थे। ओके, तो right answer is option number D, he was a poet. आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 13 पे। Which state union territory has diverted the forest land to other projects the most on the basis of number of projects according to MOEFCC annual report 2019-20? MOEFCC, मैं पूरा लिख नहीं रहा लेकिन आप ध्यान से सुनना। Ministry of Environment and Forest and Climate Change, I repeat, Ministry of Environment Forest and Climate Change. ये जो मंत्रालय है, इस मंत्रालय का कहना ये है कि भारत का एक ऐसा राज्य है जिसने अपने बहुत सारे नए-नए प्रोजेक्ट्स को जो जंगलों की जमीन है वहां पर बनाए हैं और जंगलों को बहुत ज्यादा इन्होंने यूज किया है नए नए प्रोजेक्ट्स के लिए, खराब किए जंगल, तो कौन सा राज्य है? तो सही जवाब है option number D Haryana, right. तो सबसे पहले तो इन मिनिस्टर साहब का नाम मुझे बता दीजिए जो ये मंत्रालय संभालते हैं। M O E F C C मंत्रालय किसके पास है? ये मंत्रालय है प्रकाश जावड़ेकर, राइट, प्रकाश जावड़ेकर। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? हेडक्वार्टर पर्यावरण भवन नई दिल्ली, पर्यावरण भवन नई दिल्ली, राइट। हाँ, और आगे बढ़ने से पहले जरा मुझे तीन बातें क्लियर कर दीजिए। हरियाणा के चीफ मिनिस्टर कौन? एम एल खट्टर, हम सब जानते ही हैं मनोहर लाल खट्टर। हरियाणा के गवर्नर साहब कौन? हरियाणा के गवर्नर साहब सत्यदेव नारायण आर्य, सत्यदेव नारायण आर्य। और जरा मुझे एक और बात बताइए, हरियाणा के दो नेशनल पार्क्स बताइए कम से कम मुझे आगे बढ़ने से पहले। पहला नेशनल पार्क है सुल्तानपुर और दूसरा नेशनल पार्क है कालेसर। सुल्तानपुर एंड कालेसर, ये दो नेशनल पार्क हैं हरियाणा के। जानकारी पूरी की पूरी समझ में आई, ये सब एग्जाम में आ सकता है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, question number 14, How many indigenous sports will be promoted by producing series of special films by MHRD in partnership with Fit India? Fit India के साथ पार्टनरशिप में MHRD ने कितनी स्पेशल फिल्म्स के लिए अभी प्रमोशन किया है? सही जवाब है यहाँ पर option number D, that is 10। और ये MHRD मतलब क्या होता है? Ministry of human resource development, मानव संसाधन विकास मंत्रालय। और इसके मंत्री जी कौन है? रमेश सिंह पोखरियाल, रमेश सिंह, सॉरी रमेश पोखरियाल, ऐसा ही कहा जाएगा, रमेश पोखरियाल निशंक, पूरा नाम ये है, ये है मंत्री जी। ठीक है, आगे बढ़े दोस्तों, question number, yes right answer है ऑप्शन नंबर डी। आगे बढ़ते हैं 15th, The senior lawmaker from 8 democracies have formed an inter-parliamentary alliance to counter which country? आप सबको पता ही है कि अभी-अभी दुनिया के एक बड़े देश के खिलाफ 8 अलग-अलग डेमोक्रेटिक कंट्रीज इकट्ठा हुई हैं और उन्होंने इंटर पार्लियामेंट्री अलायंस IPA का गठन कर लिया है ताकि उस कंट्री से थोड़ा सा नरम बर्ताव की अपेक्षा की जा सके और उन पर दबाव बनाया जा सके। तो आप सबको समझ में आ गया होगा कि इतनी एग्रेसिव कंट्री कौन है जिसके खिलाफ सब इस वक्त काफी ज्यादा नाराज हैं। सही जवाब है चाइना, राइट। ये 8 डेमोक्रेसीज कौन-कौन सी हैं दोस्तों? 8 डेमोक्रेसीज को याद रखने का अब मैं आपको एक शानदार कोड दे रहा हूं, तो जरा ध्यान से देख लेना। ये 8 कंट्रीज हैं, इसका कोड है जुगनू।
जुगनू सी एस ए, बस जुगनू सी एस ए। जे से है जापान, यू से है यूके, जी से है जर्मनी, एन से है नॉर्वे, यू से है यूएसए, सी से है कनाडा, एस से है स्वीडन और ए से है ऑस्ट्रेलिया। राइट, ये है वो सारी कंट्रीज जिन्होंने अपना एक संगठन बना लिया है चाइना के खिलाफ। आंसर चेक कर लें। Yes, the right answer is China. आगे बढ़ते हैं दोस्तों। 16. Which state union territory government has renamed Environment Ministry as Environment and Climate Change Ministry in June 2020? इनमें से कौन से राज्य ने अपने मंत्रालय का नाम, पर्यावरण मंत्रालय का नाम बदल के एनवायरमेंट एंड क्लाइमेट चेंज मंत्रालय ऐसा रख लिया है? सही जवाब है option number D, Maharashtra. Okay, Maharashtra के चीफ मिनिस्टर कौन? यूटी उद्धव ठाकरे। और महाराष्ट्र के गवर्नर साहब कौन? गवर्नर हैं भगत सिंह कोशियारी, भगत सिंह कोशियारी। ऑल राइट, गठबंधन सरकार चलती है महाराष्ट्र में। ऑप्शन एक बार चेक कर ले, answer yes, the right answer is option number D, Maharashtra. आगे बढ़ते हैं। Which country has signed agreement with Italy to demarcate maritime boundaries? इनमें से कौन से कंट्री ने इटली के साथ एक मैरीटाइम एग्रीमेंट साइन किया है जिससे कि समुद्र में बनी हुई मैरीटाइम बाउंड्रीज को डीमार्केट कर लिया गया है, यानी उसको खत्म किया गया है ताकि व्यापार ठीक से हो सके। सही जवाब है option number D, Greece. Europe का एक देश है ग्रीस, वहां पर यह किया गया है। चलिए दोस्तों, इन चारों ऑप्शन में जरा हम दो चीजें कर लें क्या, एक मैं कैपिटल्स बता देता हूं और दूसरा मैं करेंसीज बता देता हूं। तो आप जरा मुझे बताइएगा, अगर आपको पता है तो एक बार रिवीजन कर लेना, नहीं पता है तो मेरे साथ देख लेना, सीख लेना। क्रोएशिया, क्रोएशिया की कैपिटल क्या है? जागरेब। क्रोएशिया की करेंसी क्या है? Kuna, K U N A. Turkey, Turkey की कैपिटल क्या है? अंकारा, नॉट इस्तानबुल, हाँ अंकारा। और टर्की की करेंसी क्या है? लीरा। बोस्निया, बोस्निया की कैपिटल क्या है? साराजीवो, साराजीवो। और बोस्निया की करेंसी क्या है? मार्क। ग्रीस, ग्रीस की कैपिटल क्या है? एथेंस, एथेंस। ओलंपिक्स की शुरुआत हुई थी यहां से। और करेंसी हम सब जानते ही हैं क्योंकि ये यूरोजोन का मेंबर है तो इसकी करेंसी हो जाएगी यूरो। ये है इन चारों की करेंसी और कैपिटल, याद रखिएगा। आंसर हम अपना एक बार चेक कर लें। Yes, it's Greece. Now let's move ahead.
Central government has extended Ayushman Bharat Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana ABPMJAY for migrant workers recently. Who is the CEO of ABPMJAY? Ayushman Bharat Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana के सीईओ कौन है? सीईओ के का नाम है option number A Indu Bhushan. Let's check the answer. Yes, that's Indu Bhushan. Clear है, ये नाम याद रखना, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। आगे बढ़ते हैं। What, which is the most expensive Indian city as per 26th annual cost of living survey 2020 released by Mercer? Mercer ने अभी-अभी 26वीं annual cost of living survey report जारी करी है, जिसके हिसाब से भारत की सबसे ज्यादा एक्सपेंसिव सिटी कौन सी है? सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी मुंबई। अभी भी मुंबई सबसे ज्यादा कॉस्टली है भारत में, और वैसे एशिया में सबसे ज्यादा कॉस्टली इस लिस्ट में पाया गया है हांगकांग को। तो ये नाम भी जरा याद रखना, हांगकांग एट नंबर 1। तो अगर आपको एग्जाम में क्वेश्चन आया कि दुनिया में कौन सी सिटी, सॉरी एशिया में कौन सी सिटी सबसे महंगी है, the right answer is Hong Kong. वही शहर जहां पर अभी चाइना के साथ बहुत ज्यादा तनाव चल रहा है और हांगकांग अपनी इंडिपेंडेंट सोवरेनिटी को बचाए रखना चाहता है। चलते हैं आज के आखिरी सवाल पर। Question number 20, former Olympic medalist Alexander Gvozdyk, who announced retirement recently, is associated with which sport? ये जो साहब हैं अलेक्जेंडर वोज्डिक, ये यूक्रेन से आते हैं। पहले तो मैं ये लिख देता हूं यूक्रेन, और ये किस स्पोर्ट से संबंधित है? यहां सही जवाब है option number A boxing. Answer check कर ले जरा, yes it is boxing, right. तो गाइज ये थे हमारे 20 क्वेश्चंस फॉर द डे। उम्मीद करता हूं कि आपको सारे क्वेश्चन समझ में आए और आपने सब कुछ लिख के भी रखा और आपको एडिशनल इंफॉर्मेशन भी पसंद आई। अगर आपको इस सीरीज में कोई और अच्छी जानकारी चाहिए है या आप चाहते हैं कि इस सीरीज में कोई भी छोटे-मोटे बदलाव जैसे कि क्वेश्चंस की डेप्थ या फिर आप चाहते हैं कि नंबर ऑफ क्वेश्चंस और कवर किए जाएं, तो प्लीज प्लीज अपने फीडबैक हम तक पहुंचाना ना भूलें। और कोशिश करें कि आप रोज मेरा इसी सीरीज का PDF इस लिंक पर जाकर, telegram चैनल की इस लिंक पर जाकर जरूर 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 कलेक्ट करें। इस वीडियो के साथ इसी पूरे के पूरे क्वेश्चन और आंसर्स की PDF फॉर्मेट मैं इस telegram चैनल के लिंक पे रोज अवेलेबल करवाता हूं, तो प्लीज वो भी आप जरूर एक्सेप्ट कर लें और सारी चीजों के साथ अपनी तैयारी जारी रखें। बहुत जल्दी स्टैटिक जीके की भी शुरुआत होने वाली है और स्टैटिक जीके के एक से बढ़कर एक शानदार लेक्चर्स मैं लेकर आने वाला हूं। चैनल को सब्सक्राइब करें और प्लीज अपने फीडबैक देना ना भूलें। आपका दिन आज बहुत बहुत शुभ हो। तब तक के लिए धन्यवाद। कल एक बार फिर मिलते हैं लेक्चर नंबर 8 के साथ।